नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर 105। ये हमारी mathematics की वर्कशीट होने वाली है 10 NOVEMBER 2020 की। इधर बच्चे अपनी क्लास का सेक्शन लिखेंगे, इधर अपना नाम लिखेंगे और इधर अपने टीचर यानी अध्यापक का नाम लिखेंगे। आज की हमारी वर्कशीट में हम सीखेंगे analyse the given representation of data and draw simple conclusions. यानी हम क्या करेंगे, कुछ डेटा यानी आंकड़ों का यहाँ पर रिप्रेजेंटेशन दिखा रखा है, यानी कुछ हमें बनाकर दिखाया है, हमें उसको क्या करना है, उसको देखना है और उसमें से जो चीज़ समझ सकते हैं वो हमें समझनी है। देखते हैं आगे क्या करना है। हमारी आज की वर्कशीट का टाइटल यानी शीर्षक है चपाती चार्ट। तो इसमें हम चपाती चार्ट या इंग्लिश में इसको pie chart बोलते हैं, इसके बारे में हम सीखेंगे। यही हमारा रिप्रेजेंटेशन यानी दिखाने का तरीका होगा। क्या दिखाना है, डेटा दिखाना यानी आंकड़े दिखाने हैं, और इसी को देख के हम क्या करेंगे, ड्रॉ सिंपल कंक्लूजन, यानी जो चीज़ समझ में आएगी वो हम बताएंगे कि ये चित्र, ये चार्ट क्या दिखा रहा है। आइए इसको पढ़ना शुरू करते हैं। एक दिन नेहा और मनीष अपनी कॉपी में गोल गोल आकृति बनाकर एक दूसरे से कुछ बातें कर रहे थे। तभी चेतन वहां आता है और उनसे पूछता है कि तुम यह क्या बना रहे हो? नेहा ने बताया, यह है चपाती चार्ट। चेतन ने कहा, अरे हाँ, यह तो चपाती जैसा गोल गोल है, लेकिन इससे क्या करते हैं? मनीषा ने कहा, इससे हमें कई तरह की जानकारी मिलती है। हमारे चपाती चार्ट को ध्यान से देखो। यह पूरा गोला यानी चपाती चार्ट हमारी कक्षा के सारे बच्चों को प्रदर्शित करता है। देखिए ऊपर हमने वर्ड पढ़ा था ना, रिप्रेजेंटेशन, उसका हिंदी मतलब क्या होता है, प्रदर्शित, कुछ दिखाता है, प्रदर्शित करता है। इसमें एक रंग लड़कों के लिए है और दूसरा रंग लड़कियों के लिए। चेतन ने कहा, इसमें तो आधे भाग में एक रंग और आधे भाग में दूसरा रंग, इसका मतलब तुम्हारी कक्षा में लड़के और लड़कियां बराबर संख्या में है। ये देखिए, इधर देखिए ध्यान से, यहाँ पर ये वो चार्ट बना रहे थे, यह है चपाती चार्ट। ठीक है, ये कैसा होता है, गोल होता है जैसा कि इसका नाम है। अब इसमें दो अलग-अलग रंग भर रखे हैं, ठीक है, आधा एक रंग आधा दूसरा रंग, यानी इसमें क्या दिखाया हुआ है, इसमें क्या रिप्रेजेंट किया है, इसमें क्या प्रदर्शित किया है। इसमें ये दिखाया है कि जो नीला रंग है वो ये दिखाता है कि क्लास में लड़कियां कितनी हैं, और जो ये गुलाबी रंग है इसमें ये दिखाया गया है कि क्लास में लड़के कितने हैं। तो ये पूरी चपाती को अगर हम मान ले कि ये पूरी कक्षा के, पूरी क्लास के सारे बच्चे हैं, तो इसमें आधा जो नीला रंग है और आधा जो गुलाबी रंग है, इसका क्या मतलब हो जाता है कि पूरी कक्षा में से आधे लड़के हैं और आधे लड़कियां हैं। तो ये हमने इससे कंक्लूजन निकाला, हमने एक निर्णय बनाया, यहाँ पर हमने एक चीज़ को समझा है इस रिप्रेजेंटेशन को देखकर, इस चपाती चार्ट को देखकर। तो इसी तरीके से हम इन चपाती चार्ट को आगे देखेंगे और उनसे आ रहे प्रश्नों के उत्तर ढूंढेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
क में लिखा है, अब चेतन ने अपनी कक्षा का chapati chart बनाया। कि अब चेतन ने अपनी कक्षा का बनाया, ये देखिए इस तरह का वो chapati chart था। ठीक है, ये पूरा गोला है और इसमें से कुछ हिस्सा इधर है नीले रंग में। वो क्या है? नीले रंग वाला हिस्सा है लड़कियाँ और गुलाबी रंग वाला हिस्सा है लड़के। अब इस चार्ट को देखकर हमें क्या पता चलता है? आप इसे देखकर बताइए। पहला क्या है? उसकी कक्षा में कितनी लड़कियाँ हैं? ये देखो, लड़कियाँ कौन सा था? ब्लू कलर यानी नीले रंग वाला। अब नीले रंग वाले तो इतना ही हिस्सा है, तो यानी पूरे कक्षा में इतना हिस्सा ही लड़कियाँ हैं। तो ये आधे से ज़्यादा है या आधे से कम है? तो ये तो आधे से कम है, आधा तो इधर होता पूरा, ठीक है, आधा तो ये सारा हिस्सा हो जाता पूरा, लेकिन ये तो आधे से कम है, इसलिए हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? आधे से कम। देखिए इधर आप लिख सकते हैं आधे से कम, ठीक है, लड़कियां तो कम है आधे से। और उसके आगे क्या पूछा है कि उसकी कक्षा में कितने लड़के हैं, आधे से ज़्यादा या कम। अब ये देखो लड़के क्या है, गुलाबी रंग का हिस्सा। अब ये तो हमें दिख रहा है कि गुलाबी रंग का हिस्सा आधे से ज़्यादा है, तो यानी उसकी कक्षा में लड़के आधे से ज़्यादा हैं, ठीक है, तो यही हम यहाँ पर लिख लेंगे, आधे से ज़्यादा। ये लीजिए, ये इसका आंसर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। ख पार्ट में लिखा है कि एक कक्षा के बच्चों से पूछा गया कि क्या वे बारिश में नहाना पसंद करते हैं। उनका chapati chart इस तरह बनाया गया। देखो यहाँ पर क्या ऊपर क्या पूछा गया था कि कक्षा में कितने लड़के और कितनी लड़कियां हैं। नीचे दूसरा प्रश्न पूछा गया है, दूसरा डेटा कलेक्ट किया गया है, दूसरे आंकड़े इकट्ठे किए गए हैं। उसमें क्या पूछ रहे थे? इसमें यह पूछा है कि एक कक्षा में मान लीजिए यदि इतने सारे बच्चे हैं, ठीक है, तो उसमें से कितने बच्चों को बारिश में नहाना पसंद है और कितनों को नहीं है। तो इसने हमें chapati chart बनाकर दिखाया और इस चार्ट से हमें क्या पता चला? इस चार्ट से हमें ये पता चला कि जो लाल वाला कलर है उसमें क्या दिखाया है, जो बच्चे बारिश में नहाना पसंद नहीं करते, यानी अगर ये पूरी कक्षा के बच्चे हैं तो इसमें लाल रंग में जितने बच्चे आ गए ना, ये सारे ये सारे नहाना पसंद नहीं करते। और सफ़ेद वाले कौन से हैं? सफ़ेद वाले वो हैं जो बारिश में नहाना पसंद करते हैं, ठीक है। तो इससे हमें क्या क्वेश्चन करना है, आइए देखते हैं। कितने बच्चे बारिश में नहाना पसंद करते हैं, ये हमसे पूछा गया। कितने बच्चे बारिश में नहाना, ये देखो पसंद करते हैं, तो पसंद जो करते हैं वो सफ़ेद रंग से दिखाया था। ये देखिए, ये इतना हिस्सा सफ़ेद है। अब इसके ऑप्शन देखते हैं, इनमें से हमें सही ऑप्शन पे टिक करना है, या तो आप टिक कर सकते हैं या आप, अगर आप अपनी कॉपी में लिख रहे हैं तो आप सही आंसर कॉपी में लिख सकते हैं। मैं यहाँ पर टिक कर देता हूँ, अंडरलाइन कर देता हूँ कि सही आंसर क्या है। देखिए, कितने बच्चे बारिश में नहाना पसंद करते हैं, ये पूछा गया है। अब मान लीजिए इस इधर देखिए आप, इसमें ऑप्शन क्या क्या है उनको हम बाद में देखेंगे।
पहले इधर देखिए, यहाँ पर ये एक पूरा गोला है, ठीक है, इसको मैंने आधे हिस्से में बांट दिया, ठीक है, आधा हिस्सा इस तरफ हो गया, आधा हिस्सा इस तरफ हो गया। लेकिन अगर मैं इसको आधे हिस्से में और बांट दूं, यानी इस तरीके से और बांट दूं, तो अब मैंने इसको कितने हिस्सों में बांट दिया? अब मैंने इसको चार बराबर हिस्सों में बांट दिया। एक चीज़ का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि आप जितने भी हिस्से बांटेंगे आप हमेशा उनको बराबर बराबर ही बांटेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कितने हिस्से बना दिए? चार हिस्से बना दिए हैं, ठीक है। अब ये देखिए, जो सफ़ेद वाला हिस्सा है, जो हमसे सवाल पूछा गया था कि कितने बच्चे बारिश में नहाना पसंद करते हैं, यानी जो सफ़ेद वाला हिस्सा है वो इस पूरे गोले में से, इस पूरी चपाती में से कितना है? ये देखिए, चार हिस्से तो हमने बना दिए थे, ठीक है, और ये हिस्सा कितना है? उन चार में से एक ही है, तो यानी ये हिस्सा है एक, कितने में से? चार में से। तो एक बटा चार जो बच्चे हैं वो बारिश में नहाना पसंद करते हैं। एक बटा चार का क्या मतलब होता है? एक बटा चार का मतलब होता है एक चौथाई, ठीक है, वन फोर्थ। और हाफ का यानी आधे का क्या मतलब होता है? एक बटा दो। ये कैसे होता है? आइए एक बार इसको भी देख लेते हैं। ऊपर वैसे लिखा हुआ था, आइए यहाँ पे भी देख लेते हैं कि आधे हिस्से को एक बटा दो क्यों लिखते हैं। ये देखिए, मान लीजिए ये पूरी एक चपाती है, ठीक है, इसको मैं बीच में से आधा कर देता हूँ, ठीक है, बीच में से आधा कर दिया मैंने। अब इसके कितने हिस्से हो गए? दो हो गए। तो एक वाला जो हिस्सा है, इधर इधर वाला हिस्सा अगर हम लेके चलें तो ये हिस्सा कितना हो गया? एक हो गया। कितने में से? दो में से। तो ये कितना हो गया? आधा। इसीलिए आधे को हम कैसे लिखते हैं? एक बटा दो, ठीक है। ऐसे ही एक चौथाई हिस्सा क्या हो गया? एक बटा चार, यानी चार में से एक हिस्सा। तो जैसा कि हमारा सवाल था कि कितने बच्चे बारिश में नहाना पसंद करते हैं, उसका जवाब है एक बटा चार, ठीक है। जैसा कि हम ये कलर से भी देख सकते हैं कि सफ़ेद रंग के जो है एक बटा चार हिस्सा ही यहाँ पर दिखाया हुआ है। तो उसके लिए हमारा सही आंसर क्या हो जाता है? ये सेकंड वाला, क्या? एक चौथाई, ठीक है। तो ये आंसर आप यहाँ पर अपनी कॉपी में लिख लेंगे। अगर आपके पास worksheet है तो आप उसमें ये आंसर टिक लगा लीजिए। एक चौथाई हमारा यहाँ पर सही आंसर है। फिर क्या रह गया? कितने बच्चे बारिश में नहाना पसंद नहीं करते। अब इसका उल्टा यानी लाल रंग से जितना दिखा रखा है, ये देखो दोबारा से मैं इसके चार हिस्से यहाँ पर बना देता हूँ। ये एक बटा चार है, ये भी एक बटा चार है, ये भी एक बटा चार है, ये भी एक बटा चार है, क्योंकि ये सारे चार में से एक एक हिस्से हैं। अब देखिए, नहाना पसंद नहीं करते यानी लाल वाला जो रंग है वो कितने कॉलम में आया है, कितने हिस्सों में आया है? एक, दो, तीन, ठीक है। तो चार, चार में से तीन हिस्से जो है वो वो बच्चे हैं जो बारिश में नहाना पसंद नहीं करते। तो ये कितना हो गया? ये हो गया तीन चौथाई। तो उसके लिए हमारा सही आंसर हो जाता है ये तीसरा ऑप्शन, तीन चौथाई, ये हमारा सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, dear children do you know, यानी प्यारे बच्चों क्या आपको पता है। क्या बता रहा है ये? The world science day for peace and development. तो ये एक दिन मनाया जाता है, कौन सा? वर्ल्ड साइंस डे। किसके लिए? फॉर पीस, पीस यानी शांति, डेवलपमेंट यानी विकास करना, आगे बढ़ना। ठीक है, तो ये एक साइंस डे मनाया जाता है, साइंस को लेकर एक दिन मनाया जाता है। किसके लिए? जब साइंस का इस्तेमाल होता है विश्व की शांति के लिए और उसके विकास के लिए। इज़ सेलिब्रेटेड यानी मनाया जाता है वर्ल्ड वाइड यानी पूरी दुनिया में on tenth of November every year यानी हर साल 10 NOVEMBER को मनाया जाता है। World science day was proclaimed यानी ये दिन प्रोक्लेम्ड यानी इसकी घोषणा की थी। प्रोक्लेम का मतलब होता है घोषणा करना। किसने की थी? United Nations Educational Scientific and Cultural Organization यानी UNESCO in 2001 and was celebrated for the first time in 2002। यानी इस दिन की घोषणा किसने की थी? यूनेस्को ने की थी। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बहुत सारे देश मिलकर इस चीज़ों के ऊपर निर्णय करते हैं। कौन-कौन से? एजुकेशन के ऊपर, साइंस के ऊपर और कल्चरल एक्टिविटीज़ के ऊपर ये लोग निर्णय करते हैं। इनकी शॉर्ट फॉर्म है UNESCO, United Nations Educational Scientific and Cultural Organization. ये इन्होंने 2001 में घोषणा की थी, 2001 में प्रोक्लेम किया था और फिर 2002 से इसको मनाना शुरू कर दिया था। और इस ऑर्गेनाइजेशन का थीम जो है 2020 के लिए वो क्या है? Science for and with society in dealing with the global COVID nineteen pandemic. यानी 2020 में इनका थीम यानी इनका मेन फोकस क्या रहेगा, इनका ध्यान कहाँ पर रहेगा? साइंस फॉर यानी साइंस का इस्तेमाल करेंगे किसके लिए? सोसाइटी के लिए और सोसाइटी के साथ। यानी सोसाइटी का क्या मतलब होता है कि हम लोग जो आपकी जनता होती है, पूरे वर्ल्ड की जो पॉपुलेशन है उसको ये सोसाइटी बोल रहे हैं। इन डीलिंग विद यानी किससे लड़ने के लिए? ग्लोबल कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है, ठीक है, उससे लड़ने के लिए ये साइंस का इस्तेमाल करेंगे।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए थैंक यू एंड जय हिंद।